नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। आज हम आपको Uttar pradesh के Jaunpur ज़िले की एक ऐसी कहानी बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर आप चौंक जाएंगे। जी हाँ, यह प्यार की कहानी है जिसमें मिस कॉल से प्यार हुआ था और मामला शादी तक पहुंच गया और अब प्रेमिका शादी की जिद पर अड़ी हुई है। पूरा प्रकरण Jaunpur के सिकरारा थाना क्षेत्र के नेवड़िया गांव का है, जहां पर प्रेमिका शादी की जिद को लेकर अड़ी हुई है। अब आपको बताते चलें कि सिकरारा थाना क्षेत्र के नेवड़िया गांव में गुरुवार की शाम छः बजे करीब मड़ियाहू क्षेत्र की एक लड़की अपने प्रेमी से मिलने उसके गांव पहुंच गई। उसका कहना है कि युवक से उसकी मिस कॉल करने के बाद बातचीत होने लगी। बातचीत होते होते दोनों के बीच प्यार मोहब्बत की बातें होने लगी। यह सिलसिला करीब एक साल तक चलता रहा। महिला गुरुवार को प्रेमी के गांव का पता लगाते हुए गांव में आधम की। गांव आने के बाद गांव में इस बात को लेकर कानों कान चर्चा शुरू हो गई। प्रेमी के हड़कंप मचाने पर बात फैली तो गांव में भीड़ इकट्ठा हो गई। बातचीत में पता चला कि दोनों आपस में बहुत प्यार करते हैं। मिस कॉल से प्यार का सिलसिला शुरू हुआ तो शादी का वादा भी लड़के ने युवती से कर लिया। चर्चा इस बात की रही कि लड़का सत्रह साल का है, वहीं लड़की की उम्र पैंतीस साल है। लड़के के घर वाले इस बात के लिए राजी नहीं हैं। अगल बगल के लोग लड़की को समझा रहे हैं और देर रात तक मामला हल नहीं हुआ। लड़के का कहना है कि उसे मिस कॉल से प्यार हुआ था और बाद में प्यार मोहब्बत में बात बदल गई। अब लड़का भी परिवार वालों के सामने कुछ नहीं बोल रहा है। इधर नाबालिग लड़के ने लड़के और दो बच्चों की मां का प्रेम की चर्चा पूरे क्षेत्र में हो रही है। बताते चले कि दूसरे दिन शुक्रवार को भी नेवड़िया गांव में युवक के घर जो पहुंची प्रेमिका का मामला वैसे ही चल रहा है और प्रेमी की विकलांग मां उसे खिला पिला रही है और वह प्रेमी के घर इसी तरीके से डटी हुई है। प्रेमी जहां खुद को नाबालिग बताकर शादी करने से मना कर रहा है, वहीं युवती शादी करने की जिद पर उसके घर में रह रही है। क्षेत्र में यह चर्चा का विषय बना हुआ है। आपको बताते चलें कि दबे स्वर में लोगों के बीच यह चर्चा है कि प्रेमिका दो बच्चों की मां भी है, दोनों के उम्र में दो गुना का अंतर है। बहरहाल यह प्रेम कहानी क्षेत्र में चर्चा का विषय बनी हुई है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाइए।